बेहार में बेखौप अपरादियों ने सत्ताधारी बीजेपी नेता को निशाना बनाया है मुंगेर जिले में दिनधारे बीजेपी नेता को अपरादियों ने गोली मार दी ये वारदात लोगों की आँखों के सामने अंजाम दी गई दरसर मुंगेर के इवनिंग कॉलिज के पास ही जहां अपरादियों ने बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता और अल्प संखिक चहरा अजफर शम्शी को निशाना बनाते हुए गोली बारी की इस दुरान अपरादियों की गोली से अजफर बुड़ी तरह जखमी हो गई घायलनेता वो इलाज के लिए आननपानें में सदर अस्पताल ले जाया गया जहां उनका इलाज चल रहा है खबरों के मताबिक अजफर कॉलिज के प्रोपेसर भी हैं वो अपनी कार से निकल कर कॉलिज जा रहे थे इसी दुरान उन पर अग्यात लोगों ने गोली बारी की गोली बारी के दुरान दो राउंड फाइरिंग की गई अब राग्यों ने उन्ही टारगेट करते हुए सिर के राइट साइड की कनपटी पर गोली मारी है उनके सरीर में दो गोली लगी है जिसमें से एक गोली कनपटी में लगने के बाद फंस गई है फिलहाल उनका इलाज चल रहा है गोली बारी की इस घटना को किन कार्णों से अंजाम दिया गया है इसका पता नहीं चल सका है मामले की जानकारी मिलते ही पुलीस ने चान बिंट में जुट गई है नियूस जट